लेखर बताते हैं बरोदा नामक व्यक्ति ने कहा एक समय था जब मैं भी भूत प्रेतों पर विश्वास नहीं करता था किन्तु मेरे जीवन की कहानी में एक ऐसी घटना घटी जिसके बाद प्रेतात्माओं पर विश्वास ना करना मेरे लिए असंभव सा हो गया लगभग दस साल पुरानी है ये बात ये खटना इतनी भयाभय थी कि इसका सामना मैंने अपने जीवन में दुबारा कभी भी करना नहीं चाहा बरोदा अपने मित्रों से इस खटना का उलेग करते हुए कहते हैं परिक्षा खत्म होते ही मैं अपने मामा जी के घर और इससा जाने के लिए निकल पड़ा लगभग रात के दस बज़े की ट्रेन थी मैं उडिस्सा जाने के लिए अपने साथ केवल एक सूट केस लेकर आया था ट्रेन का समय अब तक नहीं हुआ था और स्टेशन में पैसेंजर्स भी काफी कम थे काफी समय तक स्टेशन में अकेला रहना मेरे मन को कुछ खास नहीं भा रहा था स्टेशन में मौजूद कर्मचारी और स्टेशन मास्टर भी सो रहे थे इस बीच मैंने भी एक अच्छी सी जगर ढूंड कर विश्राम करने का नड़ने ले लिया जिस कमरे में मैं विश्राम करना चाहता था उस कमरे में एक और व्यक्ती मौजूद थे जो आधी नींग में थे जैसे ही मैं कमरे की भीतर प्रवेश करने लगा वो व्यक्ती अकस्मात उठ गए और उन्होंने फौरन अपने बैक को कस कर पकड़ लिया बिना उनकी हरकतों पर ध्यान दिये मैं कमरे में मौजूद खुरसी को अपनी ओर खीच कर बैठ गया वो व्यक्ती बूढ़े थे किन्तु मेरी ओर वो बेहत विच्चुत्र तरह से देख रहे थे इस दोरान मुझे ऐसा लगने लगा जैसे मुझे उनसे बात करनी चाहिए क्योंकि मैं खाली पन में ये समय व्यतीत नहीं करना चाहता था मैंने उनसे पूछा कि आप कहा जा रहे हैं ये सुनते ही वो उन्हें बैक को संभाल कर रखने में व्यास्त होने लगे उनकी हरकते देख मुझे ऐसा आभास होने लगा मानो जैसे वो मान कर बैठ चुके हैं कि मैं यहां उनकी बैक चुराने के मकसद से ही आया हूँ वो हची तावनी के स्वर में मुझसे कहने लगे मैं नहीं बता सकता कि मैं कहा जा रहा हूँ बरूदा बताते है कुछ देर बाद उन्होंने यही प्रश्न मुझसे पूछा मैंने उन्हें बताया कि मैं उरिसा अपने मामा जी के घर घूमने हितू जा रहा हूँ उरिसा के बारे में बाते करते करते उनकी स्वर और भाशा बदलने लगी मुझे ऐसा लगने लगा जैसे वो पहले भी उरिसा जा चुके है मैं बेज़िशक होकर उनसे इस विशे पर प्रश्न करने लगा और उन्होंने मुझे बताया कि उरिसा के उतकल यूनिवर्सिटी में मैं प्रोफेसर था मैं उद्कल यूनिवर्सिटी में फिसिक्स पढ़ाया करता था साथ ही वो बताने लगे कि उनका नाम बिर्जु मुहन है यहाँ नाम सुनकर मुझे ऐसा लगा मानो जैसे मैंने पहले भी यह नाम अपने मामा जी से सुना है मेरे मामा जी बिर्जु मोहन सर के बारे में काफी बाते किया करते थे क्योंकि एक समय था जब वो खुद भी बिर्जु मोहन के शिश्य हुआ करते थे काहत साता है कि बिर्जु मोहन बहुत सिक्षित, विख्यात एवं नामचीन प्रोफेसर हुआ करते थे किन्तु उनकी दिमागी हालत के कारण उन्हें अकस्मात नौकरी से निकाल दिया गया था लेखक बताते हैं कि बरोदा का कहना था इन बातों का अपने जहन में सूच कर मैं उन्हें परक्णी की कोशिश करने लगा मुझे किसी भी प्रकार से ऐसा अनुमान नहीं हो रहा था कि वो किसी भी तरह के मानसिक रोक कशिकार है उनके आचरण और व्यवार से ऐसा कुछ अनुभव नहीं हो रहा था बातों ही बातों में मैंने उनसे कहा मैंने अपनी मामा जी से आपके बारे में काफी कुछ सुना है और एक समय था जब वो आपके शिश्य हुआ करते थे मामा जी का नाम सजल बताते ही बिर्जु मोहन जी आनंदित पोट करके मुझसे पूछने लगे अच्छा तो सजल तुम्हारी मामा जी है वह कहने लगे यह जानकर मुझे अत्यंत खुशी मिली है आज परोदा बताते हैं कि यह कहकर उन्होंने सुकून से अपने बैक को मेरे ठीक सामने मेच पर रख दिया उनके बैक को लेकर मैंने उनसे पूछा आपके बैक में जरूर बहुमूलने सामान है है ना बिर्जु मुहंजी ने बताया हाँ मेरे बैक में ऐसा बहुमूलने सामान है जो शायद इस धर्ती में और किसी के पास ना हो उच्छ सुक्ता से मैंने उन्हें इस विशे पर प्रश्न किया उन्होंने मुझसे कहा कि यह बहुमूल्य सामान एक हरा चश्मा है और मैं इसे सर ओलिवर लॉज को दिखाने ही दू अपने साथ महफूस लेकर जा रहा हूँ यह जान कर बरोदा को कुछ खास अनुभूती नहीं हूँ बरोदा कहते हैं मैंने फिर भी उनसे पूछा के सर ओलिवर को आप यह हरे रंकल चश्मा क्यू दिखाना चाहते हैं आखिर इस चश्मे की क्या खासियत हो सकती है बिर्जु मोहन जी की स्वर की भावना बदलने लगी वह नम रहो कर मुझसे कहने लगे क्या तुम बहुत प्रेट पर विश्वास करते हो मैंने बड़ी सरलता से कह दिया बिलकुल नहीं बहुत प्रेट का वास्तव जीवन में अस्तित्व ही नहीं होता है इसलिए मैं इन सब धक्यान उसी बातों पर बिलकुल भी यकीन नहीं करता हूँ मेरी बाते सुन कर बिर्चु मोहन जी हसने लगे वे हसते हुए मुझसे कहने लगे अन्दे की चीज़ों पर हमें कभी कभी विश्वास करना पड़ता है क्योंकि धरती और जीव से जुड़ी कई ऐसी चीज मौझूद है जिसे हम ने कभी ना देखा हो किन्तु वास्तव में हम उन अन्दे की चीज़ों पर यकीन जरूर करते हैं बिर्चु मोहन जी की बातों का जवाब देकर मैंने उनसे कहा कि धरती और जीव से जुड़ी हर चीज़ों की च्छवी हम माइक्रोस्कोप एवं टेk्नोलोजी की मदद से देख पाते हैं किन्तु भूत प्रेत को हम केसी भी माध्यम से नहीं देख पाते हैं इस बात से बिर्चु मोहन जी भी सहमत थे किन्तु वो हसने लगे हसते हुए वो मँझसे कहने लगे कि दूच ऐसे हम माइक्रोस्कोप एवं टेक्नोलोजी की मदद से अन्दे की चीज़े देखते हैं उसी प्रकार धर्थी पर कई ऐसे मनुश्य मौजूद है जिन होने अपनी आखों से भूत प्रेथ पिशाच देखे है ये सुनकर मैंने दुबारा उन से सरलता से कह दिया जिन होने भूत प्रेथ वास्तफ में देखे हैं वो सिर्फ धोंग एवं नाटक करते हैं रही बात बाकियों की तो हो सकता है ये सिर्फ उनका एक भ्राम हो मेरी बाती सुनकर पिर्चु मोहन जी ने मुझसे कहा एक समय था जैसा तुम कह रहे हूँ वैसा मैं भी कहा करता था मैंने कभी भी भूट प्रेथ जैसी चीज़ों पर यकीन नहीं किया क्योंकि मैं खुद विज्ञान का सिक्षक हूँ किन्तु पिछले साल घट घटना के बाद संदगी देखने का मेरा नजरिया संपून रूप से बदल गया खुद के यकीन के भरोसे मैंने ऐसी एक वस्तु का आविशकार किया जिसके बाद मेरी संदगी ने नया मूर ले लिया इस विशे पर बिर्चु मोहन जी से पूचते ही वह कुछ देर के लिए सहम से गये और फिर उन्होंने मुझे बताया मैंने एक चश्मे का आविशकार किया है जिब बाइनाकुलर लेंस द्वारा बनाया गया है और यही हरा चश्मा फिलाल मेरे बैक के बीतर है जिसे मैंने अब तक संभाल कर रखा है मैं ये चश्मा सर ओलिवर लॉज को दिखाने हे तू अपने साथ ले जा रहा हूँ मैंने कौतुहल से उन से इन सारी खटनाओं के बारे में पूछा और फिर बिर्जु मोहत जी ने मुझे बताया मेरे जीवन से जुड़ी ऐसी कई बाते हैं जो शायद मैंने कभी भी अपने जीवन में किसी को ना बताया हो किन्तो तुम जबकि ये बाते जानना चाहते हो मैं तुम्हें सारी बाते शरूर बताऊंगा मैं फिजिक्स का प्रोफेसर था विज्ञान मेरी संदगी है मैंने कभी भी भूट प्रेज जैसी बातों पर विश्वास नहीं किया और जो लोग इन बातों पर विश्वास करते थे, मैं उनकी बातों को टाल दिया करता था, किन्टु मैंने कभी भी यहां नहीं सोचा था, कि एक दिन मैं खुद भूत प्रितों की बातों पर लोगों को यकीन दिलाने हैं तो, सर ओलिवर लॉज जैसे व्यक्तियों से मिलने है तुझाओंगा जब भी मैं इन बातों का पसंग उठाता हूं लोग मुझे पागल करार कर दीते हैं जिन्दगी की सबसे कठिन परिस्थिती मैंने अपने जीवन में ठीक एक साल पहले अनुभव किया यूनिवर्सिटी के लाबोरीटरी में मैं दुर्बीन की मदद से एक्सपेरिमेंट कर रहा था इस दोरान मुझे हरे रंग की क्रिस्टल मिली बिना किसी यंतर की मदद लिए मैं लेंसेस मनाने में लगा रहा अपने हाथों का इस्तमाल करके मैंने लेंसेस बनाया ये कोई माम पूली बात नहीं थी किन्तु लैंसेस को संपूर्ण रूप से अच्छा बनाने के प्रयत्त में मैं चुटा रहा बड़ी महनत से मैं ने उन लैंसेस को तैयार किया और यह अब बिल्कुल बाइनाकुलर लैंसेस की तरह बन चुकी थी फिर मैंने एक दिन दोफेर के समय उन्ह अकेले ची से परख रहा था अकस्मात मैंने अपने ठीक सामने खुरसी पर किसी व्यक्ति को बैठे हुए देखा ये व्यक्ति मेरी और देख रहा था व्यक्ति के पौशाग बहुत आसामान्य थे बंद कमरे में उस अंजान व्यक्ति को अपने आखों के सामनी देख मैं खबराने लगा और खबरा कर मैंने वो चश्मा उतार दिया चश्मा उतारते ही वो व्यक्ति कहीं कायब हो गया चंद शडू में हुई इस खटना को मैं सही रूप से समझ नहीं पा रहा था इसलिए मैंने दुबारा से वही चश्मा पहल लिया और मैंने देखा कि वो व्यक्ति बिना दर्वासा खोले दर्वासे के आर बार जा रहा है इस खटना को अकसमात अपने सामने खडित होते हुए देखना और फिर इन चीजों के बारे में सोचकर मन ही मन विचलत होना यह मेरी दंशर्या का सबसे भयावय काम बन चुका था क्योंकि इस खटना को भुलाने में मुझे काफी समय लग रहा था खुद की मानसिक परिस्थिती संभाल कर एक दिन मैंने सोचा एक्सपेरिमेंट करते करते मैंने एक ऐसी खोच का आविशकार किया है जो शायद बहुमूल्य हो मैंने निर्णे लिया कि इस एक्सपेरिमेंट की विशे में मैं हमारे प्रंसिपल साहब को बताऊंगा जैसे ही मैंने उनसे इस बारे में बात की उन्होंने मुझ से विश्राम करने के लिए कह दिया उनका मानना था मैं शाररिक और मानसिक रूम से स्वस्त नहीं हूँ हताश होकर मैंने कक्ष से प्रस्थान किया फिर मैंने इस खूच के बारे में और उस दिन घटित उस घटना के विशय में अपने कुछ खास मिंत्रों को बताया किन्तु उन्होंने भी मुझे विश्राम करने की सलहा दे दी उनके व्यवार से मैं बेहत दुखी था पेरे जहन में सिर्फ एक ही बात चल रही थी मैं यही जानना चाहता था क्या ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है जो मेरी बातों की गहराई को ना समझने के बाउजूद भी मेरी खूच के बारे में मुझसे प्रश्न करे एक बार यह जान कि कोशिश करे कि आखिरकार मैंने ऐसा क्या बनाया है कि विज्ञान का प्रोफिसर होने के बाउजूद भी मैं उन्हीं बातों का जिक्र कर रहा हूं विर्जू मोहन जी पुरानी बातों को सोच कर दुखी होने लगे फिर उन्होंने बताया जानते हो काफी दिनों तक मैं इन्हीं बातों को लेकर परिशान था इन्तु एक दिन इन सारी बातों के बारे में मैंने सोचना बंद कर दिया मैंने सोचा क्यों ना युनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को इस विशे पर बताया जाए उनसे मिलने के लिए मैंने एक चिठ्थी अर्जी के तोर पर जमा कर चिठ्थी के माधियम से मैंने उन्हें इस विशे पर घटी सारी घट्णाओं के बारे में विस्तार से बताया साथ ही मैंने उनसे कहा कि अगर वो सच्चाई पर विश्वास करके आविशकार का सबूत देखना चाहते हैं तो मैं उनके सामने खोच का प्रदर्शन करने हे त संपूर्ण रूप से तैयार हूँ एक सब्ता की भीतर मेरी चिठ्ठी को जमा कर लिया गया किन्तो इस वीच मेरी खोच एवं उस खटना के बारे में सभी को मालूम पढ़ चुका था इस विशे को लेकर सभी ने मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं युनिवर्सिटी में अ सबन कर ना रहे क्योंकि मेरा उस युनिवर्सिटी में रहने का सिर्फ एक ही अर्थ है युनिवर्सिटी के शान की परबादी क्या तुम चानते हो इस तीफा जमा करते ही मुझे फारण उनिवर्सिटी से जाने के मन्सूरी दे दी गई थी इस खटना के बाद मैं कई महान- जिन्हें मैंने अपने खूच के बारे में बताया किन्तु इन में से किसी ने भी मेरे आविशकार को एक बार भी देखने की कोशिश नहीं की मेरी बातों को सुनकर सम मुझे पर हसने लगे कई लोगों ने मुझे इतना जलील किया मानो मैंने अपने पूरे जीवन में एक प्रोफेसर होकर भी कोई इज़त ना कमाई हो इन कुछ महिनों में घटित घटनाओं के बारे में मैंने अब सूचना ही बंद कर दिया था क्योंकि हर दिन मैं लोगों की कठोर बातों का शिकार होकर खुद से नजरें नहीं मिला पाता था एक दिन मैंने निर्णे लिया कि अब मुझे इस मुशे के पारे में सर ओलिवर लॉज को बताना होगा क्योंकि अब वही एक शक्स है जो मेरी बातों पर यकीन कर सकते हैं साथी इस दौरान मैंने अनुभव किया इस चश्मी को नश्ट करने की कोशिश में भूत परित जुटे रहे क्योंकि आए दिन इस चश्मी के साथ कोई ना कोई हादसा होने लगा कभी किसी चोर की इस पर नजर बढ़ जाती थी तो कभी यहाँ खुद पखुद नीचे गर जाता था इन ही कारणों की वज़य से मैं इस चश्मी को बेहत संभाल कर अपने पास रखता हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ इस आविश्कार के बारे में सभी को पता चले और कोई भी इसे सिर्फ एक मसाग का पात्र बना कर खोज की तोही ना करे हाला कि अब तक मेरे साथ यही हो रहा है चानते हो जितनी बार भी मैंने इस चश्मे को पहना है उतनी बार उन्होंने मुझे डराने की कोशिश की है एक बार भूत प्रेतों ने मुझे जकर कर मेरे केश को ऐसे पकड़ा हुआ था मानो जैसे वो सभी मुझे दर्द दे कर चश्मे को तबाह कर देना चाहते हैं उस दिन ये चश्मा लभख तूट चुका था किन्तु मैंने पूरी निष्ठा से इससे अब तक बचाए रखा है बिर्जु मोहन जी कहते हैं मैं नहीं जानता मैं कभी इस चश्मे को ओलिवर लॉच सक पहुँचा भी सकोंगा या नहीं अब लेखा कहते हैं बिर्जु मोहन जी की बाते सुनकर कही न कहीं बरोदा को उनकी बातों पर विश्वास होने लगा था वह कुछ पलों के लिए खामोश थे फिर उन्होंने बिर्जु मोहन जी से पूछा अच्छा अगर मैंने इस चश्मे को पहना तो क्या मैं प्रेतात्माओं की दुनिया को देख सकूंगा क्या ये मेरे लिए संभव होगा बिर्चु मोहन कहते हैं हाँ सिर्फ तुम ही नहीं बलकि सब ही देख सकते हैं किन्तु आज तक किसी ने भी मेरी इस खोच के विशय में ना तो कभी चानने की कोशिश की और ना तो कभी आविशकार को परखने की कोशिश की बरोदा ये चश्मा देखने के लिए बहत उच्छुक थे उन्होंने उच्छुकता से वो चश्मा दिखाने हे तू बिरजु मोहन जी से कहा बिरजु मोहन जी आनंदित होकर अपनी बैग से चश्मे को निकालने लगे इस तोरान वो बरोदा से कहने लगी मैंने कब से इस दिन का इंतसार किया था क्योंकि मेरी किस्मत में कभी मेरा साथ नहीं दिया कुछ पलों के भीतर ही बैक खूल कर उन्होंने कई सारी वस्तों निकाली जिसके बचराव से अब तक चश्मा सुरक्षित था सही सलामत केस के भीतर से चश्मा निकाल कर उन्हों नी वो मुझे पहना दिया ये चश्मा आम चश्मे से परे था हूब हूँ ये एक बाइनाकुलर चश्मी की तरह लग रहा था साथ ही चश्मी का काच आम काच से स्यादा मोटा एवं अधिक मात्रा में था चश्मे को पहनते ही मेरे आखों के सामने सब कुछ हरा सा छा गया मुझे ऐसा अभास होने लगा मानो जैसे मेरी आखों के सामने हरा धुआ सा छाने लगा है चश्मी के इर्द केर्द बड़े बड़े स्क्रिव लगे हुए थे बिर्जु मोहन जी ने प्रथम बार किसी के साथ अपने खोज के विशे में अभी व्यक्त किया था वह इच्छुक थे यह जानने के लिए कि आखिरकार चश्मी को पहनने के बाद मैं क्या अनुभव कर रहा हूँ वह एका एक मुझसे यही बात पूछने लगे बरोता बताते हैं दीरे दीरे मैंने अनुभव किया कुछ देर पहले नजरों के सामने मौजूद हरा दुआ परियावरन में विलीन हो चुका है मेरी आखों के सामने का नजारा संपून रूप से साफ था कमरे में एक छोटी सी बाती मौजूद थी कि दो चश्मे के नजरों से देखने के बर बाती की रौशनी का घेरा अत्यान्त बढ़ चुका था चश्मे को पहनने के बाद मैंने देखा कमरे में अलग सी एक रौशनी मौजूद है हाला कि वास्तविक दुनिया में ऐसी कोई रौशनी मौजूद नहीं थी इस रोश्णी को अपने ठीक सामने देख कर मेरी रूप थर थर आने लगी भया भय दर शिंदा होने के बावजूद भी मैं डरने लगा लेखक बताती हैं चश्मे को पहनने के बाद से ही बरोधा के लिए दुनिया के दो रूप बन चुके थे वह कहने लगे आहिस्ता आहिस्ता मैं इस नए दुनिया में समाने लगा यहां काफी सारी खुर्सिया रखी हुई थी उन सारी खुर्सियों पर एकाए कई लोग मौजूद थे जिनका धर तो नहीं किन्तु सर मैं देख पा रहा था उस कमरे में पैर रखने ही तु भी जगा मौजूद नहीं थी युन्तु वो सभी मेरी और ही देख रहे थे इस दोरान बिर्जू मोहन जी ने मुझ से पूचा क्या तुम्हें अब कुछ दिखाई दे रहा है बरूदा बताते हैं मैं बेहत खबराया हुआ था इस खबराहट की वज़र से बिर्जू मोहन जी की बाते सुनने के पाउजूद भी मैंने उन्हें अनसुना कर दिया क्योंकि मेरे लफ्स मेरे होटों तक नहीं बहुत सके इस बीच मेरी दाई तरफ मौजूद एक प्रेतात्मा मुझे निरंतर ताक रहा था धीरे धीरे सिर्फ दाई तरफ ही नहीं बलकि बाई ओड से भी काफी प्रेतात्मा मुझे खेर कर ताकने लगे इन कुछ शड़ों के भीतर घड़ित इसलम हे के कारण मेरी धड़कने सोर सोर से धड़कने लगी मानुच ऐसे की कुछ ही पलों में मेरा दिल बहर निकल आएगा कई प्रेतात्माओं का साया मुझे पर पढ़ रहा था इन में से कुछ बुजूर्ग थे तो कुछ जवान कुछ मुझ से आधी उम्र के थे तो कुछ मेरे समसामहिक इन में से कुई भी मुझे अपनी दुनिया में देख कर खुश नहीं थे उनकी नस्त्रों में यह साफ छलक रहा था कि बेना उनकी अनुमते लिए मैं उनकी दुनिया में प्रवीश कर चुका हूँ और इसी वज़य से इस दुनिया के लोग मुझ से खवा है उनकी नाराज़की का कोई अंत नहीं था वे सबी मुझे लेकर बाते करने लगे मेरे काडू तक उनका स्वर तो नहीं पहुचा किन्तु उनकी हाथों के चौल चलन से मैं यह समझ चुका था इनमें से एक बुज़ुर्ग व्यक्ते मेरी ओर देखकर अपमाजनक शब्दों से मेरी निंदा करने लगे किन्तु इससे उने किसी तरह का लाब नहीं हुआ क्योंकि उनका कहा एक भी लवज मैं सुनना सका काफी देर तक मेरे विरुत बाते करके वो अपनी नाराज ही मेच पर दिखाने लगे दुबारा से वे सबी मुझे लेकर विचार विमर्श करने लगे इस तोरान मेरी मनोदशा अकल पनिय थी किन्तु मेरे सहन से यह बात संपूर्ण रूप से निकल ही चुगी थी कि यदि मैंने इस चश्मे को हटा दिया तो मैं भयावे दुनिया से दूर वस्तविक जीवन में पहुच जाओंगा मुझे ऐसा ही अनुभव हो रहा था जैसे कि मैं आम दुनिया में ही मौजूद हूँ यहाँ मनुश्य तो नहीं है किन्तु यह भूतों का राज्य है मैं समझ चुका था कि मेरे अंद की बाचीत ही हो रही है मुझे मानने के लिए उन सभी में तहलका मचने लगा हाला कि मेरी पुथी विवेक काम नहीं कर रही थी यदि मैं चाहता तो चश्मा खोलकर आम दुनिया में वापस आ पाता किन्तु मेरी सत पुथी ने मुझे भागने का इशारा दिया आहिस्ता आहिस्ता वो सभी मेरी और आने लगे और भैभी थोकर में सुरों से चीलाने लगा आहिस्ता बढ़ाई कई कद में तेस रवतार से भागने लगी मैंने अपनी रफतार और तेस पढ़ाई किन्तु अकस्मात मैंने एक आवाज सुनी स्टेशन से आवाज आने लगी यात्रिगंड कृप्या ध्यान दीजिए गाड़ी नंबर 18-05-17 पर आ रही है अकस्मात ट्रेन की इंजन मेरे बाजू से निकल गई और खबरा कर मैं नीचे समीर पर गिर गया इस अफरा तफरी में मेरी रूह काप उठी साथ ही वो चश्मा मेरी आखों के सामने पट्री पर गिर गया और धीरे धीरे ट्रेन ने उस चश्मे को टुकड़ों में चूर चूर कर दिया ट्रेन थम कर पैसेंजर्स को अपने साथ लेकर चले गई और मैं वही बिहूश पड़ा रहा बिहुशी की हालत में मुझे ऐसा अभास हो रहा था जैसे प्रीत आत्माए मुझे देख कर सूरों से हस रही है क्योंकि उनके खौफ ने मुझे इस कदर परिशान कर दिया था साथ ही इस खौफना खटना के बाद वो चश्मा भी परबाद हो गया कुछ दीर बाद सब कुछ शान्त हो गया मेरे एर्दगेर्द स्टेशन के कुछ लूग मौजूद थे मेनी धीरे धीरे अपनी आखे खोली मेरे पबल में बेर्चु मोहन जी बैठे हुए थे मुझे आखे खोलती हुए देखकर वे फौरन मुझसे पूचने लगे मेरा चश्मा कहा है तुम उसे कहा जोड़ कर आये हो या फिर वो कहीं गिर गया मुझे बताओ मेरा चश्मा कहा है मैं बहुत जिन्तित हूँ मैंने अब तक उसे सावधानी से रखा था मुझे पर दया करो बता दो आखिरकार मेरा चश्मा कहा है बिर्जू मोहन जी की चीखे सुनकर मैं दोबारा से बेहोश हो गया कि तु इस पार मैंने बेहोशी का सिर्फ ना टक किया क्योंकि बिर्जू मोहन जी के सवालों के सामने मैं अपनी भावनाएं वो खौफनाक बल व्यक्त नहीं कर सकूँगा और मैं उन्हें यह भी नहीं बता सकूँगा कि उस दुनिया से वापस लोटने के लिए मुझे चश्मा खूलने की आवश्यक्ता थी किन्तु उस व्यक्त के भैभीक परोदा में चश्मा खूलने की भी शक्ती नहीं थी तो दोस्तों यही थी आज की कहानी हरा चश्मा यह कहानी सरविंदु पैनर्जी ने लिखा है जिसमें खौफ, सद्विवेक, डर, प्रेणना, धीरज जैसी कई बातों का वर्णन किया गया है जिसका आम जीवन में होना महत्वपूर्ण होता है रही बात कहानी की तो यह कहानी आप सभी को कैसी लगी मुझे कॉमें सेक्शन में बताईए कहानी का मूल उद्देश यही था कि आप सभी को इस कहानी के विश्य में पता चले क्योंकि देश भर में ऐसी कई अक्स्क्लूसिफ कहानिया मौझूद है जिन से हम सभी आज भी अंजान है तो अगर आप चाहते हैं कि मैं उन कहानियों को आपके सामने लेकर आऊं तो आप कॉमेंट कीजिए मिलती हूँ आप सभी से हमारी अगली बहतरीन कहानी के साथ तब तक के लिए शबाख है